Hello students, my name is Manish Shivhare and today we will discuss fourth lecture of psychrometry. As we have already discussed in third lecture of psychrometry, sensible heating and sensible cooling. Cooling. Now third PsychrometrIc Process is humidification. Okay, तो what is humidification? Humidification की डेफिनेशन से ही समझ में आएगा कि यहाँ पे क्या हो रहा है, ह्यूमिडिटी इंक्रीज हो रही है, ठीक है ना। तो ह्यूमिडिफिकेशन मतलब सिर्फ ह्यूमिडिटी की बात करेंगे तो इसमें क्या है, the adding of moisture. Humidity क्या होता है, ह्यूमिडिटी होता है water, mass of water vapour per unit kilogram of dry air. तो एडिंग ऑफ मॉइस्चर मतलब adding of water vapour to air without any change in its dry bulb temperature. अगर किसी एयर में हम वाटर वेपर ऐड कर दें और इसका टेम्परेचर एज इट इज़ रहेगा तो उस प्रोसेस को हम कहते हैं ह्यूमिडिफिकेशन, ठीक है ना। ये कई मेथड से करते हैं, ये हम आगे डिस्कस करेंगे। तो अभी क्या होता है ह्यूमिडिफिकेशन, इस पे ध्यान दो। तो ये देखो, ये लाइन डायग्राम ऑफ साइकोमेट्री। अगर आपका suppose that point one is this where dry bulb temperature is T D one and wet specific humidity is W one, ठीक है। During the humidification process dry bulb temperature क्या है, same without change in its dry bulb temperature. तो ड्राई बल्ब सेम रहेगा और ह्यूमिडिटी इंक्रीज करेगा, ह्यूमिडिटी इस स्केल में आएगा, तो इसका मतलब प्रोसेस कैसा होगा, वर्टिकल अपवर्ड। तो वन से टू जो इसमें बना हुआ है डायग्राम वो आपका ह्यूमिडिफिकेशन प्रोसेस हो गया, ठीक है ना। ह्यूमिडिफिकेशन में फिर सोच लो, देख लो कि एडिंग ऑफ मॉइस्चर है, एडिंग ऑफ मॉइस्चर और कुछ चेंज नहीं हो रहा, मतलब टेम्परेचर एज इट इज़ रहेगा। और similarly in vice versa dehumidification, dehumidification क्या हो जाएगा, removing of moisture from air at its dry bulb temperature. Suppose that one it is the given air where W one is the specific humidity. अब हम इसमें क्या कर रहे हैं, डीह्यूमिडिफिकेशन, डी डी मतलब डिक्रीज कर रहे हैं। डीह्यूमिडिफिकेशन मतलब मॉइस्चर को क्या करेंगे, रिमूव कर लेंगे, एयर से मॉइस्चर रिमूव कर लेंगे। तो हमने क्या किया, इससे जो मॉइस्चर रिमूव करेंगे तो इसका स्पेसिफिक ह्यूमिडिटी डिक्रीज करेगा। सपोज दैट डब्ल्यू टू कोई टर्म है, और dry bulb temperature as it is रहेगा क्योंकि हमने पहले भी डिस्कस कर लिया कि ड्राई बल्ब टेम्परेचर में कोई चेंज नहीं होगा। तो वन से जो टू प्रोसेस होगा इन डाउनवर्ड डायरेक्शन, ये आपका क्या हो गया, डीह्यूमिडिफिकेशन प्रोसेस हो गया। Now fifth one is cooling and dehumidification, ये बाद में डिस्कस करेंगे। Fifth one is cooling and dehumidification process. तो इसमें मान लो पॉइंट वन ये है, एक्चुअली थोड़ा पहले डायग्राम बन गया था, ठीक है ना। ये देखो पॉइंट वन आपका इनलेट एयर है और हम इसको क्या करेंगे, इसमें कूलिंग करना है और डीह्यूमिडिफिकेशन करना है। मतलब कूलिंग करेंगे तो पॉइंट वन ऐसे जाएगा और डीह्यूमिडिफिकेशन करेंगे तो ऐसे जाएगा, ठीक है ना। लास्ट लेक्चर में कूलिंग का हो चुका था, तो कूलिंग मतलब लेफ्ट साइड जाएगा, कूलिंग मतलब dry bulb temperature T D one है तो फाइनल ड्राई बल्ब टेम्परेचर क्या होगा, कम होना चाहिए। तो पॉइंट कहाँ से, लेफ्ट साइड जाएगा तो स्केल में ऐसे इंक्रीज हो रहा है, तो इधर जाएंगे तो लेफ्ट, लेफ्ट क्या हो जाएगा, डिक्रीज हो जाएगा। तो वन से टू जाने के लिए पहले आप क्या करेंगे, कूलिंग करेंगे, फिर डिह्यूमिडिफिकेशन कर देंगे, या पहले डिह्यूमिडिफिकेशन कर दें बाद में कूलिंग कर दें। फाइनल स्टेज जो होगा वो टू पॉइंट ऐसा होना चाहिए कि आपका उसमें स्पेसिफिक ह्यूमिडिटी भी डिक्रीज हो, क्योंकि डीह्यूमिडिफिकेशन लिखा है और कूलिंग लिखा है तो टेम्परेचर भी डिक्रीज हो, ठीक है। अच्छा, अब आ जाओ, ये देखो ये डायग्राम में, इसमें, अ, अभी बताते हैं एपर्टिस ड्यू पॉइंट क्या होता है। पहले इधर पे आ जाओ, ये डायग्राम में क्या लिखा है, इसमें हेडिंग पड़ी है आपकी sensible heat factor. Sensible heat factor क्या होता है, सपोज that कोई पॉइंट वन है, ये कोई पॉइंट वन है और ये कोई पॉइंट टू है, और ये जो प्रोसेस हुआ वन से टू, ये कोई प्रोसेस है। अब ये प्रोसेस बाद में देखेंगे क्या है, क्योंकि अभी हमारा म-, क्या है ऑब्जेक्टिव, सेंसिबल हीट फैक्टर क्या होता है, इसको हम SHF भी लिखते हैं, SHF भी लिखते हैं, ठीक है ना। तो इस प्रोसेस में देखो क्या हो रहा है, इसमें वन से टू जाने पे स्पेसिफिक ह्यूमिडिटी क्या हो रही है, इंक्रीज हो रही है। डब्लू वन से क्या हो गया, डब्लू टू हो गया, डब्लू वन से डब्लू टू हो गया। और ड्राई बल्ब टेम्परेचर देखो क्या हो रहा है, ये भी इंक्रीज हो रहा है। तो इसका मतलब ये जो प्रोसेस होगा, यहाँ पे dry bulb temperature T D one, T D two, इस प्रोसेस में हीटिंग हो रही है, तो हम इसको लिख सकते हैं ये हीटिंग है और ह्यूमिडिफिकेशन हो रहा है या डीह्यूमिडिफिकेशन। डब्लू वन से W two humidification, heating and humidification का केस है ये, ठीक है। अभी आगे डिस्कस करेंगे क्या होता है। अभी हम देखो सेंसिबल Heat Factor क्या होता है। अब इस प्रोसेस में अगर हम बात करें कि वन पे हमें इंथैल्पी चाहिए कितनी है, तो वन पे इंथैल्पी कुछ ऐसे निकालते हैं, इंक्लाइन लाइन जो जाती है साइकोमेट्री चार्ट में, यहाँ आपकी एच वन हो गई, और टू पे कितनी है इंथैल्पी, इसी के पैरेलल में जो टू पॉइंट से जो लाइन ड्रॉ करेंगे वो क्या हो जाएगी, एच टू आपको रिप्रेजेंट करेगी, तो ये आपकी एच टू हो गई, ठीक है। हम क्या करेंगे, हम इसको इस तरीके से ड्रॉ कर लेंगे, ठीक है, और ये पॉइंट हो गया आपका ए, तो ए पे हमने जो इंथैल्पी निकाली आपकी वो कितनी हो गई, वो एच ए हो गई, एच ए। अच्छा, अब आपसे एक क्वेश्चन पूछते हैं, वन से ए जाते समय क्या हो रहा है, वन से ए जाते समय टेम्परेचर इंक्रीज हो रहा है लेकिन ह्यूमिडिटी एज it is है, तो इसको हम क्या कहते थे, इसको हम कहते थे सेंसिबल हीटिंग, तो हमने लिख दिया इसको सेंसिबल हीटिंग। और ए से टू जाते समय क्या हो रहा है, ए से टू जाते समय देखो dry bulb temperature as it is है, ए से टू मतलब ऊपर की तरफ जा रहे हैं तो dry bulb temperature as it is है, और ये क्या हो रहा है, ह्यूमिडिफिकेशन हो रहा है, ह्यूमिडिफिकेशन। तो यहाँ पे क्या हो रहा है, इसमें सिर्फ लेटेंट हीट हो रहा है, क्योंकि देखो हीट ऐड हो रही है, एच ए से एच टू हो गया, हीट ऐड हो गई लेकिन टेम्परेचर क्या है, चेंज नहीं हुआ, इसका मतलब यहाँ पे सिर्फ फेज चेंज हो रहा है, ठीक है ना। तो ये सेंसिबल हीटिंग हो गया, ये लेटेंट हीटिंग हो गया। अगर हम वन से टू प्रोसेस में सेंसिबल Heat Factor निकालेंगे तो क्या हो जाएगा, sensible heat upon total heat. Total heat क्या होता है, sensible heat plus latent heat, तो ये आपका होता है सेंसिबल Heat Factor, ठीक है।
अब आ जाओ इसमें वापस, कूलिंग एंड डिह्यूमिडिफिकेशन प्रोसेस में जो वन से टू होगा, हमने जब बताया था बाईपास फैक्टर, तो उसमें बताया था वन को हम क्या करेंगे, एक ऐसी कॉइल से पास कराएँगे जिसका टेम्परेचर इसके ड्यू पॉइंट टेम्परेचर से कम है। वन के करस्पॉन्डिंग ड्यू पॉइंट कैसा होगा, देखो वन के करस्पॉन्डिंग ड्राई बल्ब टेम्परेचर ये हो गया। ड्यू पॉइंट टेम्परेचर के लिए हम क्या करते हैं, हॉरिजॉन्टल जाते हैं, और वेट बल्ब टेम्परेचर के लिए हम क्या करते हैं, इस तरीके से इंक्लाइंड जाते हैं। तो ये आपका टी डब्ल्यू वन हो जाएगा। कौन सा पॉइंट, ये पॉइंट। तो इस पॉइंट के करस्पॉन्डिंग जो ड्यू पॉइंट टेम्परेचर है, अब इस एयर का dew point temperature D P one है। अगर हम इस एयर को एक ऐसी कॉइल से पास कराएँ, सपोज that आप एक नंबर में काउंट कर लो कि आपको जो गिवन एयर है उसका ड्राई बल्ब टेम्परेचर थर्टी फाइव है, वेट बल्ब टेम्परेचर थर्टी है और ड्यू पॉइंट टेम्परेचर आपका ट्वेंटी है। एक चीज़ याद रखना, हमेशा एक रिलेशन होता है किसमें सबसे ज़्यादा होता है dry bulb temperature, dry bulb temperature या तो ज़्यादा होगा या बराबर होगा किसके, वेट बल्ब टेम्परेचर के, और सबसे कम और होता है क्या होता है, ड्यू पॉइंट टेम्परेचर, ठीक है ना। और ये तीनों बराबर भी होते हैं, कब बराबर होते हैं, dry bulb temperature is equal to W, wet bulb temperature is equal to dew point temperature. ये याद रखना, ये इंपॉर्टेंट है। ये बराबर होते हैं किसके लिए, फॉर सैचुरेटेड एयर के लिए। सैचुरेटेड एयर, सैचुरेटेड एयर क्या होती है, इस लाइन पे कहीं भी मार्क कर दो, मान लो ये मार्क कर दिया, तो इस पॉइंट पे जो एयर की प्रॉपर्टी एयर है वो सैचुरेटेड एयर है, ठीक है ना। तो इस पॉइंट पे अभी हम देखो साइकोमेट्री चार्ट में आपको एक चीज़ दिखाएँ, ये देखो, ये मान लो ये, ये आपका लाइन है, ठीक है ना। अब इसमें कहीं भी पॉइंट मार्क कर लो, मान लो ये पॉइंट हमने मार्क कर दिया, इस पॉइंट पे, क्योंकि हमने बोला ना ये सैचुरेटेड लाइन है, इस पॉइंट पे अब देखो ड्राई बल्ब टेम्परेचर कितना है, ड्राई बल्ब टेम्परेचर डाउनवर्ड आएँगे, ये देखो टेन, ड्राई बल्ब टेम्परेचर टेन है। इस पॉइंट पे वेट बल्ब टेम्परेचर तो ऑलरेडी यही स्केल है तो ये भी टेन होगा, ड्यू पॉइंट टेम्परेचर है तो ये, ये, ये टेन होगा, क्योंकि wet bulb temperature dew point temperature तो दोनों सेम ही स्केल पे है ना, ठीक है। तो यहाँ पे देखो ये किसके लिए बराबर होता है, फॉर सैचुरेटेड एयर, ठीक है। और ये रिलेशन हमेशा होता है, हमेशा ड्राई बल्ब टेम्परेचर ज़्यादा होगा वेट बल्ब से and then dew point temperature, ठीक है। अब मान लो कोई एयर है और उसका ड्यू पॉइंट टेम्परेचर आपको गिवन है कि फिफ्टीन है, तो इसका ये क्या रिप्रेजेंट करता है, ड्यू पॉइंट टेम्परेचर रिप्रेजेंट करता है कि उस एयर का टेम्परेचर डिक्रीज करेंगे तो ड्यू पॉइंट टेम्परेचर पे उस एयर पे अवेलेबल वाटर वेपर कंडेंस होना स्टार्ट कर देंगे, यही बताया था, ठीक है ना। तो अगर अब जैसे मान लो कोल्ड, मान लो आपने अपने ग्लास में आ, कुछ कोल्ड ड्रिंक लिया, ठीक है ना, चिल्ड कोल्ड ड्रिंक ली, तो चिल्ड कोल्ड ड्रिंक लेने के बाद उस ग्लास के आउटर सरफेस पे क्या होता है, उस ग्लास का टेम्परेचर जो होता है वो एटमॉस्फेरिक एयर के ड्यू पॉइंट टेम्परेचर से कम होता है। मान लो आप, आपकी जो एटमॉस्फेरिक एयर है उसका ड्यू पॉइंट टेम्परेचर है एटीन, आपने रेफ्रिजरेटर से कोल्ड ड्रिंक लिया और ग्लास में डाला जिसका टेम्परेचर था ट्वेल्व, तो वो एटीन से कम है। तो इसका मतलब क्या होगा, जो आउटर सरफेस के कॉन्टैक्ट में एयर होगी और उस एयर में जो वाटर वेपर होगा वो तुरंत क्या हो जाएगा, कंडेंस हो जाएगा। क्यों? क्योंकि उस ग्लास के सरफेस का टेम्परेचर उसके ड्यू पॉइंट टेम्परेचर से कम है, ठीक है। तो अगर हमें किसी एयर को डीह्यूमिडिफाई करना है, मतलब उसका मॉइस्चर निकालना है, तो उस एयर में अवेलेबल वाटर वेपर क्या हो जाए, कंडेंस हो जाए, कंडेंस होकर अलग हो जाएँगे। तो इसका मतलब क्या है कि हम उस एयर को ऐसे सरफेस से पास कराएँ जिसका टेम्परेचर इसके ड्यू पॉइंट टेम्परेचर से कम हो। तो हमने क्या किया, इस एयर को एक ऐसे टेम्परेचर से पास कराया जिसका टेम्परेचर इसके करस्पॉन्डिंग जो ड्यू पॉइंट टेम्परेचर है उससे कम है। इसे हम कहते हैं अपरेटस ड्यू पॉइंट टेम्परेचर, ठीक है। अब ये हो गया पॉइंट अपरेटस ड्यू पॉइंट और ये हो गया वन। अब हम इसको मिला देंगे, क्यों? क्योंकि हमने बाईपास फैक्टर में पढ़ा था कि अब जो ये वन एयर है इसको हम पास कराएँगे एडीपी से, तो जो लीविंग एयर है from the coil, from the cooling coil, उसका टेम्परेचर इस लाइन के बीच में कहीं एग्जिस्ट करेगा। तो ये हो गया आपको पॉइंट टू। अब कहाँ होगा वो हम अभी आगे डिस्कस करेंगे, ठीक है। पॉइंट टू हो गया तो ये, ये वन से टू प्रोसेस हो गया और प्रोसेस क्या हो गया, कूलिंग एंड डीह्यूमिडिफिकेशन, ठीक है। अब इस पर एक न्यूमेरिकल कर लेते हैं। देखो ये न्यूमेरिकल लिखा हुआ है, the atmospheric air at thirty degree centigrade dry bulb temperature, मतलब इसके भी यहाँ पे ड्राई बल्ब टेम्परेचर कितना है, dry bulb temperature thirty degree centigrade and relative humidity seventy five percent. तो हम क्या करेंगे, साइकोमेट्री चार्ट अब आपके पास होगा, साइकोमेट्री चार्ट अपना निकालो, ठीक है ना। साइकोमेट्री चार्ट आपको कहीं मिल जाएगा तो आप उसका एक जीरोक्स करा के रख लो, न्यूमेरिकल उसी से ही होना है, ठीक है ना। अब साइको आपको ये इनलेट एयर की कंडीशन दे दिया, ठीक है ना, relative humidity enter at a cooling coil. अच्छा यहाँ पे कंडीशन क्या दिया देखो, एटमॉस्फेरिक एयर, इसका मतलब जो प्रेशर है, जो प्रेशर है वो कितना है, वो आपको one point zero one three bar है, one point zero one three bar. तो इसका मतलब हम क्या करेंगे, साइकोमेट्री चार्ट यूज़ कर सकते हैं, ठीक है ना। तो the atmospheric air at thirty degree centigrade dry bulb temperature seventy five relative humidity enter a cooling coil at a rate of, अच्छा ये एट अ रेट ऑफ, ये अब आपको क्या दिया, वॉल्यूम फ्लो रेट दिया हुआ, वन पॉइंट का दिया हुआ, कितना हो गया two hundred metre cube per minute, ठीक है। याद रखना जो इंथैल्पी होती है वो पर यूनिट किलोग्राम होती है, तो इसलिए हम हमेशा वी वन वॉल्यूम लिखेंगे, फिर बाद में स्पेसिफिक वॉल्यूम निकाल लेंगे और मास निकाल लेते हैं। यही प्रोसेस होता है हर बार क्वेश्चन में आपको वॉल्यूम, मोस्टली वॉल्यूम गिवन होगा तो इसकी स्पेसिफिक वॉल्यूम निकाल के मास निकालेंगे, ठीक है। The coil, the coil dew point temperature, अब देखो इस न्यूमेरिकल में क्या है, कॉइल ड्यू पॉइंट टेम्परेचर मतलब अपरेटस ड्यू पॉइंट टेम्परेचर दिया है A D P, A D P given है, ए डी पी कितना है आपका फोर्टीन डिग्री सेंटीग्रेड, ये आपका हो गया ए डी पी। अब क्या करना है, अब आप ये सिर्फ एक लाइन डायग्राम है, आपको एक्चुअल साइकोमेट्री चार्ट में देखना है कि थर्टी डिग्री कहाँ होगा, यहाँ पे जाना है थर्टी डिग्री, थर्टी डिग्री आपने मार्क कर लिया, थर्टी डिग्री हो गया। फिर सेवेंटी फाइव ऐसे ऐसे ऑब्जर्व करना है तो यहाँ पे पता चलेगा ये हंड्रेड है और यहाँ पे ज़ीरो, तो ये सेवेंटी फाइव कुछ कुछ ऐसे हो गए। ये आपको मिल गया पॉइंट सेवेंटी फाइव का, ठीक है ना। तो इस पे यहाँ पे आपका seventy five percent relative humidity है, यहाँ से आप इसको एक्सटेंड करोगे तो ये आपको पॉइंट मिल जाएगा, कौन सा, वन पॉइंट इनलेट एयर, बस मिल गया इनलेट पॉइंट। अब इसमें क्या है, apparatus dew point, apparatus dew point तो इसमें देखना है, आपको मिल गया ये है apparatus dew point fourteen degree centigrade, fourteen degree. तो हम क्या करेंगे, वन से टू को स्ट्रेट लाइन के थ्रू इसको मिला देंगे। अब इसका मतलब क्या हुआ कि जो टू पॉइंट होगा वो यहाँ कहीं एग्जिस्ट करेगा, हमें ये पता है कि जो टू पॉइंट होगा वो इसी लाइन में आएगा, कहाँ होगा ये हमें नहीं पता, तो चलो अभी फाइंड आउट कर लेंगे। आगे देखते हैं क्या हो गया। And the bypass factor of the coil is इतना, बस हो गया। बाईपास फैक्टर कितना है, bypass factor is equal to, bypass factor is equal to point one given है। बाईपास फैक्टर मान लो हमने बोला कि ये, ये कोई पॉइंट टू है, क्योंकि ये तो लाइन डायग्राम है, कहीं भी हम मार्क कर दें, पॉइंट टू है, ये आपका क्या है थर्टी डिग्री सेंटीग्रेड, तो ये is equal to T D one. अच्छा पॉइंट टू पे अगर हम बोलें तो ड्राइबल टेम्परेचर कितना होगा, पॉइंट टू पे ड्राइबल टेम्परेचर होगा टी डी टू। तो बाईपास फैक्टर का फॉर्मूला क्या था, bypass factor is equal to कितना रह गया, तो कितना रह गया T D two minus T D three. देखो ये जो एयर थी इसका टेम्परेचर, ये जो एयर है इसका टेम्परेचर डिक्रीज होकर जा तो सकता था टी डी थ्री तक, ये टी डी थ्री क्या है, apparatus dew point temperature T D three, ठीक है ना, इज इक्वल टू, इसी को हम बोलते हैं अपरेटस ड्यू पॉइंट टेम्परेचर, ठीक है ना। अपॉन कितना रह गया, अपॉन कितना हो सकता था, तो यहाँ से यहाँ तक हो सकता था, तो मतलब T D one minus T D three और इज इक्वल टू इसकी वैल्यू कितनी है पॉइंट वन, तो ये देखो वैल्यू रख दो point one is equal to, ये आपका टी डी टू कितना है ये निकालना है, अच्छा चलो टी डी टू निकालना है, माइनस टी डी थ्री कितना है fourteen degree centigrade upon T D one कितना था thirty minus T D three fourteen. तो यहाँ से हम देखेंगे तो जो टी डी टू की वैल्यू आएगी वो आ जाएगी कुछ fifteen point six degree centigrade. ये आप खुद से भी कैलकुलेट कर लेना, ठीक है। तो बस यहाँ पे हमने क्या करना है, आप साइकोमेट्री चार्ट में यहाँ पे ढूंढो फिफ्टीन पॉइंट सिक्स कहाँ है, जहाँ पे भी फिफ्टीन पॉइंट सिक्स मिल जाए उधर से वर्टिकल लाइन ड्रॉ कर दो और आपका पॉइंट टू फाइंड आउट हो जाएगा। अब जब पॉइंट टू फाइंड आउट हो जाएगा तो अब आपको सारी प्रॉपर्टी कहाँ से देखनी है, साइकोमेट्री चार्ट से देखनी है, ठीक है। तो अब इसके बाद निकालो क्या क्या निकालना है। सबसे पहले हमें क्या निकालना है, मास फ्लो रेट निकाल लेते हैं हम। तो mass flow rate M is equal to mass flow rate of air, mass flow rate of air Mass flow rate of air. तो M A, M A is equal to कितना हो गया, M A is equal to V one over V S one. अब वी एस वन कितना होगा, इस पॉइंट पे जो इंक्लाइंड लाइन जा रही होगी वो वैल्यू होगी आपकी वी एस वन। तो ये आ जाएगा किससे, साइकोमेट्री चार्ट से। तो इसकी एक्चुअल वैल्यू है zero point eight eight four, ठीक है। और आपका वी वन कितना था, टू हंड्रेड मीटर क्यूब पर मिनट। तो ये जो मास फ्लो रेट आएगा इसको कैलकुलेट कर लेना, ये आ जाएगा approx twenty six two two six point two kilogram पर मिनट, ठीक है। ये भी क्या था, किलो मीटर क्यूब पर मिनट, ठीक है। उसके बाद क्या पूछा क्या, अब देखो determine the temperature of air leaving coil, T D two पूछा गया था, टी डी टू आपका। The capacity of cooling coil in ton, capacity पूछा गया है कितना कूलिंग इफेक्ट हुआ by the, uh, cooling, by the cooling coil, ठीक है। तो ये क्या होगा, कैपेसिटी अगर हम पूछेंगे capacity of cooling coil, capacity of cooling coil, तो यही हुआ ना कि कॉइल ने कितना उसको कूल कर दिया एयर को, तो ये इज इक्वल टू कितना होगा, एम इंटू कितना कूल किया, पहले था आपका एच वन, मतलब पहले, पहले कितना था T D one minus T D two, तो प-, यहाँ पे इंथैल्पी कितनी थी एच वन, और फिर इंथैल्पी हो गई एच टू, तो H one minus H two, ये आपकी चेंज इन इंथैल्पी आ गई। इंथैल्पी कहाँ से देखते हैं, देख लो इंथैल्पी, अगर ये कोई इंक्लाइन लाइन है तो यहाँ से आपने इंथैल्पी देखी, ये आ गई आपकी एच वन, फिर आपने क्या किया एच टू की इंथैल्पी देखी, ये आपकी आ गई एच टू, तो कितना कूल हो गई H one minus H two, change in enthalpy. बस इसको सॉल्व कर लो। एच वन की वैल्यू कहाँ से आएगी, from the psychrometry chart, from the psychrometry chart, from psychrometry chart H one की वैल्यू क्या होगी, देखो जैसे बताया इंक्लाइन लाइन करके वैसे मार्क कर लेना, तो आपका एच वन आ जाएगा। आ, मैं तो देखो देख के बता रहा हूँ, मेरे पास सॉल्यूशन है एट्टी टू, यूनिट क्या रखना है किलो जूल पर, क्या बताया था किलो जूल पर किलोग्राम ऑफ ड्राई एयर, है ना। और एच टू कितना हो जाएगा, ये है आपका कम ही आएगा फोर्टी थ्री पॉइंट फाइव है ना किलो जूल पर kilogram of dry air. M आपने निकाल लिया है, तो ये आपका यहाँ से कूलिंग, ये जो यूनिट आएगी ये क्या आएगी किलो जूल पर, एम की यूनिट क्या पर मिनट, तो ये पर मिनट, ठीक है ना।
अगर आपको इन टन में निकालना है, इन टन में निकालना है तो is equal to capacity, cooling capacity, cooling capacity, ठीक है, cooling capacity is equal to M into H one minus H two upon ये क्या हो जाएगा दो सौ दस, ठीक है ना। तो ये आपके यहाँ से टन में आ जाएगा, टन में अप्रॉक्स वैल्यू जो जो भी आएगी देख लेना अपना, ठीक है ना। नेक्स्ट होगा amount of water vapour removed per minute. हाँ ये इंपॉर्टेंट है, amount of water vapour, amount of water vapour removed, removed हो रहा है ना, वन से टू डीह्यूमिडिफिकेशन हो रहा है। अच्छा रिमूव्ड हो रहा है तो कितना हो रहा है, देखो वन पॉइंट पे वाटर वेपर कितना है डब्लू वन, टू पॉइंट पे वाटर वेपर कितना है डब्लू टू। तो यहाँ पे लिखो from the psychrometry chart, from psychrometry chart, from psychrometry chart W one की वैल्यू फाइंड आउट कर लो। तो डब्लू वन की वैल्यू कुछ आई आपकी zero point zero two zero two kilogram per kilogram of dry air, ठीक है ना। और डब्लू टू जो आपकी आएगी वो zero point zero one one kilogram per kilogram of dry air. तो देखो डब्लू टू क्या है, कम आ रही है, यहाँ पे डब्लू टू हमारी कम आ रही है, ठीक है। डब्लू वन आ गई, डब्लू टू आ गई। अच्छा अब ये बताओ वन किलोग्राम में कितना मास ऑफ वाटर वेपर था, डब्लू वन। तो एम ए किलोग्राम में कितना मास ऑफ वाटर वेपर होगा, M A, M A into W one. अच्छा लिविंग एयर में कितना मास ऑफ वाटर वेपर होगा, इतना, तो कितना कम हो गया, देखो removing amount of water vapour, water vapour is equal to पहले कितना था M A into W one minus, जब जा रहा था बचा कितना उसमें, क्योंकि मास फ्लो रेट तो देखो सेम रहेगा, M A into W two. बस इसको सॉल्व कर लेना है, इसको सॉल्व करोगे तो कुछ कुछ आ जाएगा आपका two point zero eight kilogram per minute. Per minute, minute क्यों आ गया, पर मिनट क्यों आ गया, क्योंकि एम ए का यूनिट क्या है, एम ए का यूनिट क्या था, ये देखो किलोग्राम पर मिनट, ठीक है ना। तो ये आपका rate of amount of water vapour है जो रिमूव हो रहा है, ठीक है ना। जैसे आपने देखा होगा कई बार एसी से पीछे से पानी टपकता रहता है, तो वो कहाँ से आता है, वही होता है, वो जो रूम पे एयर होती है उसको डीह्यूमिडिफाइड कर देते हैं, क्योंकि समर सीजन में ह्यूमिडिफिकेशन एटमॉस्फेरिक एयर पे बहुत ज़्यादा होता है, तो उसको डीह्यूमिडिफाई करना होता है, तो उसको हम क्या करते हैं, कंडेंस कर देते हैं। तो वो जो कंडेंस करने के बाद जो लिक्विफाइड वाटर होता है वो आपका पीछे से कई बार गिरता रहता है। तो इसका मतलब ये नहीं कि एसी ख़राब हो गया है, ठीक है। नेक्स्ट है आपका fourth term sensible heat factor. अभी आपको बताया सेंसिबल Heat Factor क्या होता है। सेंसिबल Heat Factor क्या होता है, ऐसी लाइन डायग्राम बनाना है, देखो वन टू ये पॉइंट मिल गया आपको एच ए, तो एच ए का भी स्पेसिफिक एंथैल्पी निकाल लोगे। हम्म, ये एच ए, एच ए का आ जाएगा फ्रॉम द टेबल, हमने एच वन लिख लिया, एच टू लिख लिया, ठीक है ना। और ये सेंसिबल Heat Factor क्या होगा, sensible Heat Factor, sensible heat, sensible heat कितना है, H A minus H two upon, upon total heat. तो टोटल हीट क्या है, H one minus H two, यही तो बताया था ना। देख लो आप प्रोसेस, यहाँ से यहाँ लेटेंट हीट, यहाँ से यहाँ सेंसिबल हीट, तो यहाँ से यहाँ क्या है टोटल हीट, और यहाँ से यहाँ क्या है सेंसिबल हीट। तो हमने सेंसिबल हीट लिख दिया, ये इज इक्वल टू इसको क्या लिखा था, पहले लिखा था sensible heat upon total heat, हमने वही तो लिख दिया, वही लिखा है, ठीक है ना। तो एच ए का वैल्यू तो from psychrometry chart, from psychrometry chart H A का value H A, H A is equal to कितना आएगा, एच ए है आपका 58, ठीक है ना। यूनिट एज इट इज रहेगा kilo joule per kilogram of dry air, ठीक है। तो यहाँ से जब सेंसिबल Heat Factor निकालोगे तो सेंसिबल Heat Factor क्या करना है, एच टू का वैल्यू पता है, एच वन पता है, एच ए पता है, सारा वैल्यू रख दो। तो ये कुछ कुछ ऐसे होगा, 58 माइनस 43.5 अपॉन ये कितना था, 82 माइनस 43.5, तो इज इक्वल टू आ गया आपका ये 0.377। ये वैल्यू हमेशा 1 से कम आएगी क्योंकि सेंसिबल Heat Factor है, ठीक है, ये तो याद रखना। Now next PsychrometrIc Process is cooling with adiabatic humidification. देखो इसका एग्जाम्पल है, सबसे अच्छा है कि एग्जाम्पल आपको याद रहेगा तो थोड़ा सा इजी हो जाएगा। जैसे आपका कूलर क्या होता है, कूलर आपका क्या करता है कि एयर को ठंडा करता है, तो ये आपका कूलिंग हो गया। और एयर क्या होती है, ह्यूमिडिफाइड भी हो जाती है। हमें पता है कि जब समर का सीज़न आता है तो वो एयर क्या हो जाती है, ह्यूमिडिफाई हो जाती है, ठीक है ना। जैसे जैसे बरसात बरसात में तो बड़ा ही ह्यूमिड वेदर हो जाता है, अगर आप कूलर चला लो मतलब रहा नहीं जाएगा, ठीक है ना। तो देखो ऐसा ही कुछ प्रोसेस होता है, आपका एक सेक्शन होता है, यहाँ से एयर आती है, वाटर होता है, वाटर को आप ऊपर ले जाते हो, वहाँ से स्प्रे कराते हो, तो ये एयर पास होती है। सपोज that यहाँ पे आपकी जो एयर है उसका टेम्परेचर था T D one, specific humidity थी डब्ल्यू वन, यहाँ पे जो लीविंग एयर है उसका टेम्परेचर हो जाएगा टी डी टू और स्पेसिफिक ह्यूमिडिटी हो जाएगी डब्ल्यू वन, ठीक है। कूलिंग एंड डिह्यूमिडिफिकेशन है, cooling and sorry cooling with adiabatic humidification. तो सपोज that आपका ये पॉइंट वन हो गया, ठीक है, तो कूलिंग होगा तो लेफ्ट साइड जाएगा पॉइंट, और ह्यूमिडिफिकेशन लिखा है तो ऊपर की तरफ जाएगा, तो पॉइंट कुछ ऐसे हो जाएगा, वन से टू, वन से टू हो जाएगा, ये आपका पॉइंट हो गया वन से टू, ठीक है।
लेकिन इसमें एक टर्म लिखा है विद एडियाबैटिक। तो एडियाबैटिक क्या होगा? एडियाबैटिक मतलब इसमें इंथैल्पी जो रहेगी वो एज इट इज़ रहेगी। एडियाबैटिक मतलब यही होता है ना कि आपका जो अमाउंट ऑफ हीट, अ, एक्सचेंज है वो ज़ीरो होगा, तो इंथैल्पी सेम रहेगी। तो अगर हम इंथैल्पी वाला स्केल बना लें और हम देखें कि पॉइंट वन की इंथैल्पी कितनी है, तो हमने देखा पॉइंट वन की इंथैल्पी कुछ इ-, इतनी थी आपकी एच वन। देखो ये हम लाइन डायग्राम से समझा रहे हैं कि थियरी के हिसाब से लाइन डायग्राम कैसे बनेगा। और टू पे जो आपने बताया, आपने बताया कि इंथैल्पी तो बढ़ गई, देखो, है ना। अच्छा, ये इंथैल्पी ऐसी भी हो सकती है, लाइन डायग्राम कुछ ऐसा भी हो सकता है। इसको आप कर लो टू डबल डैश, मतलब ये हो गया टू डैश, ये हो गया टू डबल डैश, और यहाँ पे भी अगर आप देखोगे तो इंथैल्पी निकालोगे तो इंथैल्पी देखो क्या हो गई, डिक्रीज हो गई। कैसे मतलब, ये देखो ये यहाँ पे जो है इंथैल्पी वो एच वन है और यहाँ पे जो इंथैल्पी एच टू डैश है वो बढ़ रही है, और यहाँ पे जो इंथैल्पी वो एच टू डबल डैश ये डिक्रीज हो रही है, लेकिन सेम नहीं है। तो इसका मतलब क्या है, जो पॉइंट टू होगा वो इसी लाइन पे एग्जिस्ट करना चाहिए, तभी आपका एडियाबैटिक होगा। तो ये आपका अगर आपका point two same enthalpy line पे आ जाए तो ये H one is equal to क्या हो जाएगा, एच टू हो जाएगा। और यही अगर, उम, आपने मेंटेन कर लिया तो आपकी डेफिनेशन यही होगी, cooling with adiabatic humidification. अब इसमें क्या होता है एक्चुअल प्रोसेस में, देखो एक्चुअली क्या होता है कि जब आप, इनिशियली कंडीशन में जब आप रूम पे एयर चलाते हो, वो कूलर चलाते हो, तो रूम का टेम्परेचर होता है कुछ अप्रॉक्स, एयर का temperature suppose that forty degree centigrade. आपने जैसे ही कूलर चलाया तो उसमें जो वाटर होता है उसका भी इनिशियल टेम्परेचर 40 डिग्री सेंटीग्रेड। मैं देखो नंबर बता रहा हूँ एग्जांपल के समझाने के लिए, ठीक है ना, ऐसा एज इट इज़ मत कंसीडर कर लेना। अब क्या किया आपने, जैसे कूलर चलाया तो उस रूम पे जो वाटर वेपर होता है, उस कूलर में जो वाटर वेपर होता है उसका टेम्परेचर डिक्रीज होना स्टार्ट हो जाता है। तो 40 से 35 पहुंचता है, 30 तक पहुंच जाता है, 25 तक भी पहुंच जाता है इवन, ठीक है ना। अब मान लो, सोच लो सपोज दैट कि 28 डिग्री टेम्परेचर पहुंच गया। अब ऐसा तो है नहीं कि उसका टेम्परेचर माइनस थ्री डिग्री चले जाएगा कूलर में जो वाटर है, नहीं है ना। तो उसका टेम्परेचर डिक्रीज़ करता है, लेकिन कितना डिक्रीज़ करता है ये भी सोचना पड़ेगा। तो ये चीज़ याद रखना कि हमेशा उस रूम पे जो एयर है उसका जो वेट बल्ब टेम्परेचर है वहाँ तक टेम्परेचर डिक्रीज़ कर सकता है। तो मैंने पहले भी बताया था कि जो एयर होती है उसका जो ड्राई बल्ब टेम्परेचर होता है, ड्राई बल्ब टेम्परेचर से कम या बराबर होता है वेट बल्ब टेम्परेचर। तो इसका मतलब वेट बल्ब टेम्परेचर कम होता है, तो यहाँ तक पानी का टेम्परेचर डिक्रीज़ कर सकता है कूलर का। तुमसे कभी कोई पूछे कि कूलर का टेम्परेचर, कूलर में जो वाटर होता है उसका टेम्परेचर डिक्रीज़ करता है, लेकिन कहाँ तक डिक्रीज़ करता है, तो वेट, वेट बल्ब टेम्परेचर तक डिक्रीज़ करता है, ठीक है। तो एक तो चीज़ हो गई ये।
तो अगर मान लो, अब मान लो सपोज दैट कि अब वो सेचुरेशन कंडीशन आ गया, वाटर का टेम्परेचर वेट बल्ब टेम्परेचर तक पहुँच गया, तो अब क्या होगा कि उस वाटर वेपर का जो टेम्परेचर है, वाटर वेपर का जो, वो जो वाटर का टेम्परेचर है जो कूलर पे है, उससे हमने स्प्रे कराया, तो स्प्रे कराने पे क्या होगा कि वो एयर से हीट एब्जॉर्ब करेगा और वो वाटर पार्टिकल इवेपरेट हो जाएगा, इवेपरेट होके मिक्स हो जाएगा। प्रोसेस क्या चलता है फिर से सुनो, जैसे ही हमने वाटर को स्प्रे कराया एयर पे, तो वो वाटर वेपर एयर पार्टिकल से हीट लेता है, तो एयर पार्टिकल का टेम्परेचर डिक्रीज हो गया। हीट लेने के बाद वो इवेपरेट हो जाता है, और इवेपरेट होने के बाद वो मिक्स हो जाता है। तो पहले हीट ले लिया वाटर एयर पार्टिकल से तो डिक्रीज हो गया टेम्परेचर, तो कूलिंग हो गया। फिर उसके बाद उसमें मिक्स हो जाता है तो वो ह्यूमिडिफिकेशन हो गया। अब ड्यूरिंग दिस प्रोसेस अगर एयर का इंथैल्पी इंक्रीज करता है तब भी वो कूलिंग एंड ह्यूमिडिफिकेशन होगा, और अगर इंथैल्पी डिक्रीज करता है तब भी वो कूलिंग एंड ह्यूमिडिफिकेशन होगा। लेकिन अगर इंथैल्पी एज इट इज़ रहेगा तब वो होगा कूलिंग विद adiabatic humidification. तो ये वन टू डायग्राम है आपका कूलिंग विद adiabatic humidification का। इसी में एक चीज़, एक टर्म कैलकुलेट करते हैं, इफेक्टिवनेस ऑफ ह्यूमिडिफाइंग एफिशिएंसी। इसमें क्या कैलकुलेट कर सकते हैं, इफेक्टिवनेस, ये कई बार क्वेश्चन पूछता है। इफेक्टिवनेस, इफेक्टिवनेस क्या होता है, देखो अब ये जो एयर है इसका टेम्परेचर कितना है, टी डी वन, एयर का टेम्परेचर है टी डी वन। यहाँ पे जो लीविंग एयर है इसका टेम्परेचर कितना हो गया, टी डी टू। इसका टेम्परेचर यहाँ तक भी डिक्रीज कर सकता था, तो अगर यहाँ तक डिक्रीज कर जाता तो टेम्परेचर कितना हो जाता कुछ, टी डी थ्री। तो बस यही हो गया इफेक्टिवनेस। इफेक्टिवनेस मतलब कितना इफेक्ट हुआ, तो कितना इफेक्ट हुआ, T D one minus T D two upon कितना हो सकता था, प्रोबेबिलिटी कितनी थी, आइडियल ड्रॉप कितना था, ये इसे को, इसको कहते हैं actual drop in dry bulb temperature. और इसको कहते हैं कितना मैक्सिमम ड्रॉप हो सकता था, T D one minus T D three. इससे तो टी डी थ्री से तो नीचे नहीं जा सकता था, अदरवाइज वो ऊपर चला जाता, सेचुरेशन से भी ऊपर, ऐसा पॉसिबल है नहीं है। तो इसको हम कहते हैं actual drop, actual drop, actual drop dry bulb temperature में, और इसको क्या कहते हैं, आइडियल ड्रॉप। बस ये निकालते हैं अगर निकालते हैं तो, ठीक है ना, ड्राई बल्ब टेम्परेचर। बाकी इसका एप्लीकेशन समझना ज़्यादा ज़रूरी था जो समझा दिया, ठीक है।
अब नेक्स्ट पे, नेक्स्ट है cooling and humidification by water injection. Cooling and humidification by water injection, इसमें ये डायग्राम है देखो, ये एक्चुअली क्या है, ये भी इंसुलेटेड चैम्बर था और ये भी इंसुलेटेड चैम्बर ही है, ठीक है ना। इसमें इतना मतलब थ्योरी जब लिखोगे ना तो आपको मेंशन करना पड़ेगा। Within an insulated chamber there is a method of spraying water, इसके लिए, और इसके लिए there is a method of injecting water into the air which is coming from section 1 at dry bulb temperature TD1, specific humidity W1, and leaving after injection at dry bulb temperature TD2 with specific humidity W2, ठीक है। As we also know that during this process there will be cooling and humidification process. Why cooling? Because water temperature is below than the injected air, ठीक है ना, इनलेट एयर। तो cooling and humidification, cooling and humidification, फिर से वही बात आ गई देखो, cooling and humidification by water injection, तो ये आपका पॉइंट वन हो गया। अब जो कूलिंग है तो मतलब वन से लेफ्ट में जाएगा और ह्यूमिडिफिकेशन है तो ऊपर की तरफ जाएगा, तो पॉइंट टू कुछ ऐसी कंडीशन में होगा। अच्छा, यहाँ पे हमने कहीं नहीं डिस्कस किया कि specific enthalpy as it is है या नहीं है। क्यों? क्योंकि यहाँ पे हमारा एक टर्म था एडियाबैटिक, यहाँ एडियाबैटिक नहीं है, तो इंथैल्पी इंक्रीज हो रही है, डिक्रीज हो रही है, दैट डजेंट मैटर, ठीक है ना। हमारा केस क्या है, हमारा केस है वाटर इंजेक्शन का। Now suppose that W one is the specific enthalpy at inlet air, W two is outlet, T D one is T dry bulb temperature at inlet, T D two is outlet, specific enthalpy at inlet H one, specific enthalpy of outlet H two, ठीक है। अब ये बताओ, suppose that mass of inlet air is M A, mass of inlet, इसलिए मास मेंशन किया क्योंकि यहाँ पे क्या है, ये वाटर इंजेक्ट हो रहा है, वाटर इंजेक्ट हो रहा है तो मास क्या होगा, बढ़ेगा। सपोज that ये आपने लिया M A mass flow rate, यहाँ से, हम्म, टेन किलोग्राम पर मिनट के रेट से एयर जा रहा है और यहाँ से पॉइंट फाइव किलोग्राम पर मिनट के रेट से वाटर जा रहा है, तो ये दोनों मिक्स होके जा रहा है ना, ये वापस यहाँ गिर नहीं रहा। जैसे यहाँ पे क्या था, एक टैंक बना रखा था, स्प्रे हुआ वापस गिर गया, ये गिर नहीं रहा, इंजेक्ट हो रहा है। इंजेक्ट मतलब जितना हमने दिया वो मिक्स हो गया, तो मिक्स हो गया तो कुछ वो एम टू हो जाएगा, ठीक है ना। तो ये फाइनल है। अब आ जाओ मास बैलेंस इक्वेशन अगर हम लिखें तो मास बैलेंस इक्वेशन क्या होगी, mass balance equation, mass balance equation for water, for water लाइन डायग्राम में आ जाओ, इसमें dry bulb temperature T D one, specific humidity W one, W two. अच्छा, इनलेट पे देखो मास ऑफ वाटर वेपर कितना है, mass of water vapour inlet पे कितना है, इनलेट पे है mass of water vapour W one into M A, यही होगा। डब्ल्यू वन क्या है, mass of water vapour per unit, per unit kilogram of dry air. अगर ड्राई एयर का मास फ्लो रेट गिवन है तो मल्टीप्लाइड कर दोगे तो इतना ही हो जाएगा, प्लस कितना इंजेक्ट कर दिया, एम डब्ल्यू इंजेक्ट कर दिया। तो जो लीविंग एयर होगा उसका अगर स्पेसिफिक ह्यूमिडिटी डब्ल्यू टू है तो एयर तो एज इट इज़ है, एयर तो एज इट इज़ है, तो वो क्या हो जाएगा एम ए। ये देख लो कॉन्सेप्ट समझ में आ रहा है। M A is the mass flow rate of air, mass flow rate of air, M A, M A is the mass flow rate of air, M W is the mass flow rate of water. तो ये आपका मास बैलेंस इक्वेशन हो गया फॉर वाटर, ठीक है ना। इधर से अगर हम चाहें तो डब्ल्यू टू का इक्वेशन निकाल सकते हैं, डब्ल्यू टू का एम ए से मल्टी डिवाइड कर दो तो is equal to W one plus mass injection of water upon mass flow rate of air. ये आपका इम्पोर्टेंट इक्वेशन है, ठीक है ना। किस लिए, पॉइंट टू को फाइंड आउट करने के लिए आपको दो प्रॉपर्टी चाहिए होगी, तो डब्ल्यू टू तो आपकी आ गई, ठीक है ना। अब आते हैं heat balance equation. Heat balance equation, heat balance equation में अभी बताओ आपकी इंथैल्पीज कितनी है। Suppose that enthalpy H one one point पे और एच टू टू पॉइंट पे, ये आपका स्पेसिफिक इंथैल्पी का लाइन हो गया, ये आपका हो गया एच वन और ये आपका हो गया एच टू। तो हीट बैलेंस इक्वेशन क्या होगा, इनलेट पे आपका इंथैल्पी कितना है एच वन, लेकिन स्पेसिफिक इंथैल्पी है तो मास फ्लो रेट से मल्टीप्लाइड कर दिया एम ए, प्लस इसका इंथैल्पी कितना होगा, देखो ये है एम डब्ल्यू मास आ गया, प्लस ये क्या कर रहा है, ये जब इंजेक्ट कर रहा है एयर पे तो ये इवेपरेट हो जा रहा है, मतलब लेटेंट हीट ऐड हो रहा है। लेटेंट हीट क्या हो रहा है, ऐड हो रहा है, वाटर में, एयर में लेटेंट हीट इसका ऐड हो रहा है, तो एच एफ जी किसका, वाटर का, is equal to H two into W, H two into M A, H two into M A, ठीक है ना। तो यहाँ से अगर हम बोलें कि एच टू की वैल्यू कितनी होगी, तो एच टू की वैल्यू आ जाएगी H one plus M W upon M A into H F W, ठीक है। इसको हम ऐसे भी लिख सकते हैं H one plus इसकी वैल्यू क्या है? W two minus W one into H F W H two, ठीक है। तो ये दो इक्वेशन आ गई, तो इन दो इक्वेशन से एम टू और एच टू की वैल्यू आ जाएगी, और एम टू और एच टू की वैल्यू अगर आ गई, मान लो ये स्केल है, एच टू की वैल्यू आ गई तो वहाँ से इंक्लाइन लाइन आएगी, डब्ल्यू टू आ गई हॉरिजॉन्टल लाइन आएगी, और जहाँ इंटरसेक्ट करेगी वो आपका पॉइंट टू हो जाएगा, ठीक है ना। तो इस तरीके से दो पॉइंट आ गया तो आपको लिविंग कंडीशन ऑफ एयर पता चल जाएगा कि जो एयर की लिविंग कंडीशन है after the cooling and humidification by water injection वो क्या होगा, ठीक है। चलो अब नेक्स्ट टॉपिक, नेक्स्ट जो कुछ बचे हुए PsychrometrIc Processes है वो नेक्स्ट लेक्चर में डिस्कस करेंगे। Okay, thank you.